नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। जेल में आखिर कैदियों को कैसे रखा जाता है, उनके अधिकार क्या-क्या होते हैं और फिलहाल इस सेशन को जो किया जा रहा है वो किसके मद्देनजर किया जा रहा है, इसकी चर्चा करनी बहुत जरूरी है। सुप्रीम कोर्ट एक बहुत बड़ा संज्ञान लेने जा रहा है और कुछ ही दिनों में या हो सकता है महीनों में एक वर्डिक्ट भी आने वाला है। आइए समझते हैं कि आखिर जेल के अंदर की जिंदगी आखिर होती कैसे है। स्वागत है आप सभी का इस सेशन में। आपको बता दें, जेल के अंदर की जिंदगी एक कॉम्प्लेक्स वेब है। वहां डिसिप्लिन भी है और वहां राइट्स भी आपकी पूरी की पूरी आपको मिलती है। एक बहुत अनोखा सा वहां पे हमें देखने को मिला कि जेल के अंदर टाइम पता करने के लिए, समय पता करने के लिए वहां पे हर 60 मिनट बाद एक घंटा बजता है और उस गूंज से लोगों को पता चलता है कि अब एक घंटा बीत चुका है। यही नहीं, वहां पे दिन भर में 4 बार कुछ ऐसे पचासा गूंजती है। पचासा गूंजने का मतलब है कि ये बहुत बड़ा आपके लिए एक हो सकता है संदेश है या आपकी कुछ ड्यूटी निर्धारित की गई है, उसमें आपको उतरना है। ये टोटल 4 बार बजती है। पहली सुबह 5 बार बजती है, फिर दिन में 11 बजे बजती है और फिर धीरे 2 बार और बजेगी शाम और रात में। और इस हर किसी का मतलब है सुबह 5 बजे उठने का समय और अपने काम पे जाने का समय है। 11 बजे का बजने का मतलब है कि अब आपको खाने के लिए एकत्रित हो जाना है, फिर आपको वापस से काम में लगना है और शाम में वापस रात में आकर अपने बैरक में चले जाना है। डिसिप्लिन पूरा दिख रहा है यहाँ पे। इतना ही नहीं, एक अलग सी भी घंटी है जिसका नाम है पागल घंटी या पगली घंटी। ये पगली घंटी भी जेल में बजती है और अगर ये बजी तो इसका मतलब है यहां पे कुछ ना कुछ जेल में घटना घटी है और सब लोग सावधान हो जाएं। सारे आला अधिकारियों को भी सावधान करने के लिए पगली घंटी बजाई जाती है। और इसमें कुछ अलग नहीं है पगली घंटी का मतलब। ये सिंपल क्या है, ये घंटी सिर्फ बजती इसलिए है कि लोगों को पता चल सके कि कुछ अलग हो रहा है। इसकी ध्वनि बस अलग-अलग प्रकार की है, बाकी इसका मुद्दा और जो अभी तक बज रही थी पचासा वो सब बराबर है, बस ये बताने के लिए कुछ अलग हो रहा है, इसलिए इसको बस एक अलग सुर में बजाया जाता है। यार हमारा मुद्दा ये नहीं था। आज का हमारा मुद्दा ये जानने का कि क्या आपको पता है प्रिजनर अगर कोई है हमारे जेल में तो उसको कौन-कौन से अधिकार मिलते हैं। आपको लगता होगा उसका आर्टिकल 32 छीन लिया गया होगा, आपको लगता होगा उसका आर्टिकल 226 छीन लिया गया होगा। जी नहीं, बिल्कुल याद रखिएगा, ना उनका आर्टिकल 32 छीना गया है, ना ही उनका आर्टिकल 226 छीना गया है। मतलब वो रिट्स के लिए अभी भी अप्लाई कर सकते हैं, या तो आर्टिकल 21 का तो सबसे बड़ा इंटरप्रिटेशन है जिसके लिए वो अपने आप को सामने कर सकते हैं और अप्लाई करवा सकते हैं अपने ऊपर। मतलब कानून किसी कैदी के साथ दुर्व्यवहार या अमानवीय व्यवहार करने या फिर क्रूरता बरतने की इजाजत नहीं देता, और अगर ये किसी के साथ भी हो रहा है तो वो आर्टिकल 226, आर्टिकल 32 के तहत हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। आर्टिकल 21 को अपने बचाने के लिए वो कोर्ट में जा सकता है। अब हुआ क्या, एक PIL पड़ी है फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में।
उस PIL के दौरान ये पता चला कि जेलों में कास्ट या जाति के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है। वैसे तो काफी तमाम मूवीज हमें देखने को मिलती हैं जहां पर यह सच्चाई दिखाई गई थी, पर अभी तक इसके ऊपर संज्ञा नहीं ली गई थी। अब सुप्रीम कोर्ट ने इसको बड़ा सीरियसली लेते हुए बोला कि हां, अगर ऐसा हो रहा है तो मैं सारे स्टेट और सेंटर को भेजता हूं नोटिस कि वो जवाब दे। आखिर डिस्क्रिमिनेशन किस लेवल का बता दे। तीन जज हैं, सीजेआई चंद्रचूड़ साहब हैं, जस्टिस मनोज मिश्रा साहब हैं, जस्टिस जेबी पारदीवाला साहब हैं। इन्होंने बोला कि जो एडवोकेट है उनकी पिटीशन जो था, जो जो एडवोकेट उनका नाम है मुरलीधर, और उनके जो पिटीशन था उसमें ग्यारह राज्यों को उन्होंने दिखाया, प्लस दिखाया कि देखो कैसे यहाँ पे मैनुअल जो है, जेल का जो मैनुअल है, प्रिजन जो मैनुअल है, उसमें खुद डिस्क्रिमिनेशन करने को लिखा हुआ है और डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। तो जो चीज संविधान हमारी अलाउ नहीं करती वो जेल का मैनुअल कैसे अलाउ कर रहा है, सबसे बड़ा सवाल ये उठता है। देखने को मिला केरला का जब पढ़ा गया प्रिजन रूल तो पता चला कि कुछ डिस्टिंक्शन मिले थे between a habitual and a reconvicted convict. Habitual और रिकन्विक्टेड कन्विक्ट के बीच में भी डिफरेंस दिखा, holding that those who are by habit a robber, housebreaker, dacoit or thief should be classified and separated from other convicts. तो कुछ कन्विक्ट्स को हो सकता है ट्राइब के आधार पर, डी नोटिफाइड ट्राइब के आधार पर, या कोई शायद एक पुराना कन्विक्शन हो उसके आधार पर अगर वो फिर से पकड़ा गया तो उसको अलग रखा जाता है, अलग बैरक मिलता है। वेस्ट बंगाल की बात करते हैं, वेस्ट बंगाल का जेल कोड कहता है that the work in prison should be designated by caste such as cooking work will be undertaken by dominant caste and sweeping work shall be undertaken by people from particular caste. मतलब आपने कास्ट आधारित कर दिया जेल में भी कि काम लोग अपने कास्ट के आधार पर करेंगे। जो अपर कास्ट आ रहा है वो खाना बना रहा है और जो लोअर कास्ट का आ रहा है सो कॉल्ड वो अपना हो सकता है स्वीपिंग में लगेगा। तो संविधान अलाउ नहीं कर रहा है, ये कैसे जेल का मैनुअल आज तक अलाउ कर रहा था? सिर्फ इतना ही नहीं, हमने ढूंढना चाहा तो तमिलनाडु ने तो हमारी आंखें खोल दी। तमिलनाडु पे तो कास्ट के आधार पर अलग-अलग बैरक बनाए गए हैं जो मैनुअल में लिखे हैं। थेवार है, नादर है, पल्लार है, ये अलग-अलग सेक्शन में रहेंगे जेल में। मतलब कास्ट बेस्ड segregation, जो सच्चाई समाज की दिखती थी वही समाज में जेल है और उसी जेल में ये सच्चाई देखने को मिल रही है। अब आप खुद इस पे विचार कर सकते हैं कि प्रिजन रिफॉर्म्स की बातें इतनी की जाती हैं, पर प्रिजन में सोशल इंजीनियरिंग रिफॉर्म की बात कब की जाएगी? प्रिजन में बात की जाती है कि साफ सुथरा हो, सफाई हो, जो अंडर ट्रायल है वो कम हो, वहां पे व्यवस्था विमेन के लिए भी अलग हो, पर इन चीजों पे व्यवस्था की बात तो बहुत कम लोगों ने की आज तक। अब समय आ गया है और सुप्रीम कोर्ट संज्ञान ले चुका है, मतलब जो हमारे संविधान अलाउ करता है उतना ही हम कर सकते हैं, जो हमारे संविधान अलाउ नहीं कर सकता वो हम अपने जेल मैनुअल में कैसे लिखे इसके ऊपर अब सोचना होगा। और सरकार को, सेंट्रल गवर्नमेंट को एक मैनुअल जारी करना पड़ेगा फिर से। ऑलरेडी मॉडल, मॉडल जेल का एक्ट उन्होंने किया था जारी, फिर से करना पड़ेगा प्रिजन मैनुअल जारी, जहां पे कास्ट आधारित कोई भी डिस्टिंक्शन ना हो।
चलिए आज के लिए बस इतना ही। और आपको बता दें चलते चलते कि हमारा एक जबरदस्त ऑफर चल रहा है, टोटल मतलब फ्लैट 50% ऑफ है, प्लस आपको मिलेगा 6 महीने का एक्सटेंशन सीएमसी कोड पर, और आप लाभ ले सकते हैं पूरा। ये बैच हमारा चालू हो चुका है 5 जनवरी से। इसमें आप जब जुड़ेंगे तो आपको मिलेंगे खूब सारी क्लासेस, कंटेंट, मटेरियल और रूबरू होंगे हम और आप। सीएमसी कोड याद रखिएगा। अगला आपको बता दें फाउंडेशन बैच है, यही हमारा चालू हो चुका है 5 जनवरी से, आप इसमें जुड़ सकते हैं। और हमारा मॉक सेशन चल रहा है, तो जो लोग डैफ अपना सबमिट नहीं किए अभी भी, प्लीज दे दीजिए। Let's have some interview sessions of you and some DAF analysis session, आपको फायदा ही मिलेगा। दैट वुड बी ऑल। जरूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। Thank you so much, take care, जय हिंद, बाय बाय।